चलिए जानते हैं इलेट्रिसिटी ठीक है आज चेप्टर्स में हमने इलेट्रिसिटी के बारे में दिश्कस करने वाले इससे पहले वाले चेप्टर्स में अपने प्रिवियस क्लासेज में पढ़ा होगा एनरजी के कई फोर्म्स होते हैं राइ्ट एंडर्जी लाइट एनरजी कि मेंग अनरजी जए तो उसी तरह की इलेट्रिक इनरजी वहता है लेकिन आज की समय में इलेट्रिक एनरजी के बिना electricity के हम अपने life को imaging भी नहीं कर सकते हैं यह हमारे लिए इतना most useful है it can be convert to almost all form of energy easily and can be a storage transmitted over the long distance with very little wastage जो electric energy को store कर सकते हैं एक जर्ग से दूशे जर्द ट्रांस्मीट कर सकते हैं कि इसली transmit कर सकते हैं और बहुत कम wastage के साथ आपने देखा होगा जहां भी होंगे बरे बरे टावर्स लगे रहते हैं एक वन एस्टेट टो अधर रस्टेट तो फर्स्ट एस्टेट तो डिफेंट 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 कंट्रीज में electricity इस इस दूसरे कंट्री में वेज सकते हैं विद हेल्फ अब दा कंड़तर तो कम से कम wastage में इसको इस जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जा सकता है कि आज के लाइफ में जो भी चीजह हम यूज करते हैं वह चाहे लैप्टॉप हो चाहे बॉल्ब हो चाहे मोबाइल हो सब्सक्राइब मोटर्स और फोंस एर कंडिशन हीटर कंप्यूटर में मसिनरी ओल यूज दिफ्रेंट इफेट ऑफ इलेट्रिक एनरजी इस फैट इस दिफकल तो इमेजिंग आवर लाइफ विदाउट इलेट्रिक एनरजी जह सोच के देखे बिना इलेट्रिक एनरजी के हमारी लाइफ कैसी होती है अगर आज के समय के हनुसार देखे तो दो रीजिन ओफ इलेट्रिक एनरजी लाइज इलेट्रिक चार्ज जो इलेट्रिक एनरजी होता है वो इलेट्रिक चार्ज के फ्लो से होता है कि दो ब्रांच ओप फिजीट्स एल्यक्टिक एनर्जी को हम फिजीट्स में रखे हैं विज दिल वीद दॉ कि अस्टडी ओफ एन्य एस्टेटिक जल्थिक लेटिशीटि लेक्र सिति कुम जिस्ट्र से डिल करते हैं उप उसी चीज हो अगर मार्ण और इलेक्रिशिटी का अगर डिफाइन करेंगे तो एक ओलान में कर सकते हैं गश्चाइब एड़ फ्लो आफ अब एलेक्रिक चार्ज गार्स का अगर चार्ज का फ्लो नहीं होगा तो electricity produce नहीं होगी तो चार्ज का फ्लो के कारण है electricity produce होता है तो सबसे पहले जानते हैं इलेट्रीज चार्ज होता क्या है जो पहला पॉइंट है वो हम समझते हैं कि electric charge क्या होता है ठीक है तो वाट इस दो इलेट्रीक चार्ज होता है तो जो इलेट्रीक चार्ज होता है बेसेकली दो तरह के होता है इलेट्रीक चार्ज होग टू टाइमस पुजेटिव एन निगेटिव चार्ज तो फॉर्स पॉइंट लेते हैं इलेट्रीक चार्ज इस ओफ टू टाइपस पॉजेटिव एन निगेटिव क्लियर है दो तरह के चार्ज इस होते हैं पॉजेटिव चार्ज एन निगेटिव चार्ज प्रोट्रोन इस सेट टू बी चार्ज पॉजेटिव एन इलेट्रोन इस सेट टू बी चार्ज निगेटिव ली जो प्रोट्रोन होता है वो पॉजेटिव चार्ज देता है जो इलेत्रोंस होता है वो निगेटीव चार्ज देता है इसको भी लिख सकते हैं आपन तो प्रोटोन कौन सा चार्ज देता है पोजेटीव चार्ज और इलेत्रोन कौन सा चार्ज देता है निगेटीव चार्ज तो बोल सकते हैं प्रोटोन Electron is said to be positively charged and electron is said to be negatively charged. इसके बाद आते हैं second points पे, की जो like charge होते हैं यानि like charge कौन से charge होते हैं जो सेम तरह के charge होते हैं पोजेटिव पोजेटिव नीगेटिव इस तरह के charges like charge का लाएंगे, तो like charge और रिपेल एन अनलाइक चार्ज अट्रेट लाइक चार्ज रिपेल एन अनलाइक चार्ज अट्रेट दर यह प्रोटॉन रिपेल ए प्रोटॉन एन अट्रेट एन इलेट्रोन तो सेम चार्ज अगर जो है वह लाइक चार्ज है वह रिपेल करेगा अगर अनलाइक चार्ज ज जो है जो डिफरेंट है एक पूर्ट रन है दूसरा इलेत्रॉन है तो वो क्या करेगा एक ट्रेट करेगा ठीक है तो आपपन बोर्ट सकते हैं ऐसे समझने के लिए दज रे प्रोटोन अ and attract an electron and proton attract to electron ऐसे भी बोल सकते हैं clear है या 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 इसे भी लेश सकते हैं electron repel to electron and electron attract to proton electron repel to electron and electron attract to proton clear है कि नेस्ट पॉइंट पे आते हैं कि एक फोर्स ऑफ इलेट्रों और रिपॉल्शन बीट्विन टू चार्ज कि जिसको कॉलम ने दिया था एक दो रिपॉल्शन के बीच में जो फोर्स लगता है अब समझते हैं यह बात कि हमने बोला कि सेम चार्ज अगर रहेगा लाइक चार्ज रहेगा तो क्या करेगा रिपेल करेगा कि लिए बात अगर रिपेल करेगा तो उसके बीच कोई ना कोई तो फोर्स लगता होगा दो अगर दो चारजे से आपस में रिपेल कर रहा है तो उनके बीच कोई ना कोई तो फौर्स लगता होगा क्लिए रहे वो फौर्स के कारण ही दूर जाएगा तो उस कौन सा फौर्स लगता है और कितना फौर्स लगता है यह समझते हैं चैकर तो उस the force the force of attraction and repulsion between two charges is given by columns law the force of attraction and repulsion between two charges is given by columns law तो कोई फिर चार्ज चार्ज है उसके वह या तो वह फोर्स जाहए तो वह कितना होता है अखिर ठीक है कोई चरूरी तो नहीं है सारे repulsion equal ही हो सारे attraction equal ही हो आपने magnet देखा होगा अगर चोटा magnet होता है तो उसके बीच जो attraction होता है उसको असानी से अलग कर सकते हैं कम फोर्स लगा कर लेगन अगर वही बड़ा magnet है तो उसको अलग करने के लिए ज्यादा फोर्स लगाना होगा तो वह फोर्स होगा कितना उसको define किया था columns ने उसने एक law दिया था जिसका नाम है columns लो ठीक है तो यहां पर जो समझते हैं अपन वह इधर से आएगा माल लेते हैं देख लेजी समझते हैं यह गया होगा तो वह यहां से हम देखते हैं कि फोर्स इसकोर्टू होता कितना है तो फोर्स इसकोर्टू होता है कि q1 q2 by r square थीक है कि q1 q2 by r square यही रूल यहां काम करता है यहां पर q1 और q2 दोनों gameplay ौर Фण कि दो ऑब्बिश हैं जो दो चार्टिस हैं यह वह पोजेटीव हो यह निगेटिव हो निगेटिव और निगेटिव हो कोई भी दो चार्टें से चांश है थीक है वह और उनके बीच differences उस पे यह depend करता है ठीक है तो और इसको अगर explain करना शुरू करते हैं तो कहां तक आएंगे तो देखे ध्यान देते हैं तो के इस constant proportion के इस constant proportion के जो है यहां पर constant है कि मैंनेज करने के लिए ठीक है और की वन और क्यूटू क्या है कि इस चार्ज अदोनों क्या है चार्ज है नेस्ट वन आते हैं और क्या है इस इंस टेंश बीटूइन देंश कि दोनों के बीच का डिस्तेंश की लिए रोगई बात कि Charge को नहीं destroy किया जा सकता है नहीं create किया जा सकता है जो charge है वह ही है सिर्फ हम क्या कर सकते हैं charge के साथ एक form से दूसरे form में change कर सकते हैं मालीज़ ये लेक्तिकर चार्ज है ठीक है उसको हीटर अगर बनाते हैं तो हीट में चेंज कर सकते हैं ठीक है और भी चीजों में चेंज कर सकते हैं उसको कि मशीन चलाते हैं मैं के निकल्ज चार्ज में भी उसको चेंज कर सकते हैं तो एक चार्ज से दूसरे चार्ज में बस चेंज करते हैं उसको देखी, हो सकता है कि जितना हम इसको चार्ज कीए, दिए, उतना वो हमारा लेकिन जो भी ये खपत भी हुआ है, अगर जो एनर्जी हम उसको दिये हैं, जो एनर्जी दिये हैं, उतना हमें result नहीं मिला कुछ energy यह अपने पास रख लिया ठीक है तो total मिला के जितना हमने उसको दिया जितना हमें result मिला के वो fix जितना था उतना ही आ जाएगा इसलिए बोल सकते हैं कि जो total charge होगा हम यह सा constant होगा को बिंध्य बोला है कि जितना हे तो उतना ही तो रहे इसलिए हमने क्या भोला इसको कि constant वो इसे चीज़ को लोक बोलते हैं Love conservation of charge समाझ में रही बात है ? नेश्प पॉयंट है देखने हैं प्रोटों और एलेट्रोंज और एलेमेंटरी चाउज पार्टिकल्स तूर्ण चार्ज और नेम अपोजित नेचर दा मैंगनेटीड आफ चाउज पोशेज बाइप देम इस शेम अगर proton और electron की बात करते हैं दोनों charge particle है, दोनों पर charge होता है अगर सबसे बड़ी बात है कि दोनों पर different charges होता है proton है वे positive charge, electron है वे negative charge बट दोनों के उपर जो charges होते हैं, वो same होते हैं जितना एक proton पर charge होगा, उतना ही charge एक electron पर भी होगा ठीक है, लेकिन differences सिर्फ इतना है, तो एक positive में होगा दूसरा negative में होगा, अगर same proton और same electron है तो दोनों balance कर जाएंगे, ठीक है तो ये viewpoint देख लिए आप proton and electron are elementary okay charge particles through the charge on them थ्रू दो चार्ज ओन देम इस अपोजिट इन नेचर ओके आपको पता है दोनों डिफेंट नेचर के होते हैं पोजेटिव होता है एक नेगेटिव होता है the magnitude of charge process by the them is same the magnitude of charge process by them is same कितना होता है charge आप पहले भी पड़े होंगे कि one electron कितना रखता है one proton कितना चार्ज होत रखता है 1.6 into 10 के पावर माइनस 19 कोलम इतना ही चार्ज proton भी रखता है इतना ही चार्ज electron भी रखता है ठीक है कि चार्ज ऑन दे बोड़ी कि इस ओल्वेज कि एन इंटर्गनल मुल्टिपॉल्स मतलब कि एक पे इतना होता है जितना ज्यादा रहेगा उतना ज्यादा यह होता जाएगा अगर माल लेते हैं एक इलेट्रोन है तो इतना चार्ज रखता है तो टेन इलेक्ट्रोन रहेगा तो टेन से मल्टिप्लाई कर दीजिए ठीक है तो अल्वीज यह इंटर्गनल मुल्टिपल होता है ठीक है इंट्रेगल ठीक है और दिस वैलू इंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कि लिए लोगी बात तो जीतना प्रोटॉन चार्ज रखता है उतना ही लेट्रों स्वी चार्ज रखता है बद दोनों डिफ्रेंसेज नेचर होते हैं दोनों का दीकिया दोनों का जो प्रोपर्टी है और मौस्ट सेम होता है ठीक है दोनों चार्ज जञर्ज विज इंटर्डरन मौल्टीपल होते हैं तो नेषज पॉइंट अपने है कि बाटिध इंटर में इलेट्रों इट बिकॉम्स दे निगेटिव चार्ज देन इट लॉज इलेट्रों इट बिक्गमस द पोजिटिव चार्जि ända प्जिएट विगें तीक है लेता है सिंपल जीवात है इसे भी समझ लेंगे अगर इलेत्रोन गें करता है तो निगेटिव चार्ज बढ़ता है अगर वह लूज करता है तो पोजीटिव चार्ज आ जाएगा सिंपल है ऐसे समझ लो आप दूशे वर्ड में कि अगर आपके उपर कर्ज है यानि निगेटिव है अगर और कर्ज लोगे तो निगेटिव वीटी और बढ़ेगी कर्ज तो और बढ़ेगा लेकिन आप चुकाओग दोगे तो पोजेटिव बढ़ेगा यानि कम होगा कर्जी न तो उसी तरह की बाते हैं यहां कि इलेट्रोन से अगर गेण करेगा तो निगेटिव चार्ज होगा लेकिन लॉस करेगा इलेट्रोन तो क्या होगा पोजेटिव चार्ज होगा ठीक है तो नेश पॉइंट देख लेते हैं चलो यहां ऐख भीम वेन आ बोड़ी ढेन एलेकोम ता सब्सक्राइट सेुए प्रशले एलेकोर मियुक्ष द zucchे टा सतावर करेंए हीजने crazy. it charge clear okay when it loss ठीक है when it loss या लूजिस एलेक्ट्रोन इट बिकम्स पोजिटिव चार्ज क्लियर है जार दिजिए the study of electricity is classified into two parts ठीक है electricity को तू पार्ट में classified करते हैं सबसे पहले यह static electricity and current electricity यह दो पार्ट्स हैं तो सबसे पहला लेते हैं तो थे इलेक्ट्रिसिटी अस्ताटिक इलेक्रिक्ट्रिसिटी तो अस्ताटिक्ट्रिसिटी क्या होता है M.A.T.E. k चार्ज, एट रेस्ट, एन दियर इफेद, ठीक है, इसमें जो अस्टेटिक चार्ज है, वो रेस्ट में रहता है, वो फ्लो नहीं कर रहा है, ठीक है, तो वो अस्टेटिक इलेट्रिसिटी हो का, दूसरा आते हैं, करेंट इलेट्रिसिटी, करेंट, एलेट्रिसिटी, ठीक है, तो करेंट इलेट्रिसिटी में क्या होता है, इडिल विद चार्ज इन मोशन, यहां पर चार्ज जो है, वो मोशन में रहता है, ठीक है, यह यह है, तो इडिल विद चार्ज इन मोशन, पर एंड देर इफेट् और उसका इफेट् जो होता है, जो भी हो, तो इस चेप्टर में हम बेसीकली हम इसी एलेट्रिक करन्ट के बारे में डिसकॉस करने वाले हैं, ठीक थोड़ा सा और डृट्टियल ने आपको दे देते हैं, कि अस्थेटिक इलेट्रिसिटी क्या होता है, आप कभी भी किसी भी मारकर, पेन, किसी भी चीज को अगर अपने हेर में इस तरह से रफ करते हैं और एक छोटी-छोटी-छोटी से पेपर के तुक्रेव के पास हम ले जाएंगे तो वो इसको एट्रेट करता है तो इसमें जो रफ करने के कारण चार्जिस पॉड्यूस हुआ है वह स्टेटिक चार्ज है ठीक है तो बच्पन में इस तरह कि आपने इस्परिमेंट किये होंगे तो सबसे पहले इसके बाद हम जो आते हैं वह पॉइंट है वह है कंड़क्तर एंड इंसुलेटर देखिए चार्ज को फ्लो होने के लिए हमें किसी ना किसी मीडियम की जरूरत होती है और जिससे चार्ज फ्लो हो सकता है उसी में इलेटिसिटी फ्लो हो सकता है एक सिंपल सी बात है ठीक है और जिसमें चार्ज का फ्लो होता है उसको क्या बोलते हैं कंड़क्तर और जिसमें चार्ज का फ्लो नहीं होता है उसको क् कि लिरे